कोरोना का कहर नहीं ले रहा थमने का नाम जिसको देखते हुए रास्ट्री राजधानी दिल्ली में गुरुवार से नई टेस्टिंग तक्निंग रैपिड एंट्यूजन टेस्ट के जरिये कोरोना वाइरस की जाँच शुरू कर दी गई है फिलाल ICMR ने इस तक्निक को केवल कंटेंट्मेंट जोन और अस्पताल या क्वानटाइन सेंटर में इस्तिमाल करने की ही इज़ाज़त दी है इसका इस्तिमाल कहीं और नहीं होगा आपको बता दें कि 30 मई को दुबार का सेक्टर 4 के रतनाकर अपाटमेंट में तीन कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आने के बाद कंटेंट्मेंट जोन बनाये गया था गुरुबार को पुषासन ने इस अपाटमेंट में रहने वाले सभी लोगों को इस तकनीक के जरिये टेस्ट कराने के लिए बुलाया और टेस्ट किया आपको बता दें कि यह नई तकनीक कोरोना जाच में एक बड़ा बदलाव लाएगी इससे टेस्टिंग की प्रक्रिया तेज होगी और कोरोना के मरीजों का पता जल्दी चलेगा जिसे उनका इलाज भी जल्दी हो पाएगा यह टेस्टिंग इसलिए खास है क्यूंकि आम तौर पर कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट एक से दो दिनों में आती है जबकि इस तक्नीक में 15 से 30 मिनट के अंदर नतीजा आ जाता है इस नई टेस्टिंग तक्नीक से अगर किसी व्यक्ति की रिपोर्ट नेगेटिव आती है तो उसकी पुष्टी RTPC टेस्ट से की जाती है अगर कोई शक्स पॉजिटिव आता है तो उसे पॉजिटिव मान लिया जाता है इसके दाम तै करने की ऐसी कोई जानकारी नहीं है क्योंकि यह टेस्ट खुद सरकार करा रही है इस तक्नीक में व्यक्ति की नाग की दोनों तरफ से फ्लूइट का सैंपल लिया जाता है फिर उसको पास ही मौजूद एक मोबाइल बैन के अंदर बनी एक छोटी सी लाबरोटरी के अंदर टेस्ट किया जाता है अगर टेस्टिंग स्ट्रिप पर एक लाइन आती है तो इसका मतलब नेगिटिव होता है लेकिन उसको पुखता तोर पर नेगिटिव नहीं माना जा सकता है और कन्फर्म करने के लिए आइटी पीसिया टेस्ट जरूरी होता है अगर दो लाल लकीर दिखाई देती है तो इसका मतलब वेक्ति पॉजिटिव है जिसको पुखता तोर पर पॉजिटिव मान लिया जाएगा लेकिन अगर कोई लकीर नहीं देखती है तो इसका मतलब टेस्ट बेनतीजा है इस तकनीक में टेस्ट का नतीजा पंदरों से 30 मिनट के अंदर आ जाता है इस तकनीक को साउथ कोरिया की मानिस सरिस्थित कमपनी ने तयार किया है आपको बता दें कि दिल्ली में 20 जून से रोजकरी 12,000 कोरोना टेस्ट करानी की यूजना है जिसमें इस तकनीक को सभी मौझूदा 247 कंटेनमेंट जोन में इस्तमाल किया जाएगा केंद्री ग्रिम अत्रॉले के निर्देश के बाद दिल्ली आपदा प्रबंधन प्रादिकरड इस तकनीक के जरिये कि जाने वाले टेस्ट के लिए पूरा शेडियूल तयार कर रहा है यानि कब कहा कितने टेस्ट कराया जानी का लक्ष है या तै किया जा रहा है ऐसे में देखना ये है कि ये तकनीक कितनी सफल रहती है